नमस्कार। Jharkhand में पुलिस भर्ती को लेकर नोटिफिकेशन जो जारी किया गया है उसके बारे में जानेंगे, कितना इसमें टोटल पोस्ट है, उम्र सीमा क्या होगी, वहीं अप्लाई डेट क्या होगा, पहले दौड़ होगा या लिखित परीक्षा होगा, इसके बारे में भी पूरी जानकारी लेंगे। साथ ही साथ इस वीडियो में यह भी जानेंगे कि इसमें हाइट सीमा क्या होगा, उम्र सीमा में छूट मिलेगा या नहीं, साथ ही साथ मैट्रिक इंटर अनिवार्य है या नहीं, इस सारी चर्चाओं पर हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ आपको बता दें, महिलाओं के लिए दौड़ पाँच किलोमीटर कर दिया गया है और पुरुष के लिए दस किलोमीटर दौड़ है, जो कि एक घंटा में आपको तय करना होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, सिपाही बनने के लिए दिसंबर में युवा पहले दौड़ करेंगे, उसके बाद लिखित परीक्षा होगी। आपको बता दें, ये लिखित परीक्षा 2023 में ही संभव है, सबसे पहले दौड़ होगा। तो आइए इसके बारे में पूरी जानकारी लेते हैं। ये एक पेपर का कटिंग है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, Jharkhand में तेरह हजार पदों पर सिपाही भर्ती की प्रक्रिया जल्द ही शुरू होगी। इसे लेकर गृह विभाग ने पूरी तैयारी कर ली है। बता दें, दिसंबर माह में भर्ती योग्य युवा पहले दौड़ शारीरिक परीक्षा ली जाएगी, फिर वे लिखित परीक्षा देंगे। तो यहाँ पे साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि सबसे पहले आपको दौड़ लगानी होगी, उसके बाद ही लिखित परीक्षा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा ली जाने वाली इस परीक्षा के लिए गृह विभाग आयोग को अधिसूचना भेजेगा। छठ पूजा के बाद अधियाचना भेजने की सूचना है। जी हाँ, अभी छठ पूजा के बाद ही इस अधिसूचना को भेजा जाएगा। उसके बाद आगे देख सकते हैं, सिपाही भर्ती के लिए पहले शारीरिक परीक्षा ली जाएगी, फिर लिखित परीक्षा होगी। इसको लेकर पिछले दिनों ही कैबिनेट से अप्रूवल मिल चुका है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, Hemant सरकार में सबसे पहले दौड़ को किया गया है। तो यहाँ देख सकते हैं, सरकार ने झारखंड पुलिस भर्ती नियमावली में संशोधन किया है। इससे पहले दिसंबर 2021 को ही सीएम Hemant सोरेन ने कहा था कि सिपाही भर्ती के नियमों में सरकार बदलाव करेगी। जैसा आप जानते हैं, Hemant सोरेन सरकार में 2021 में ही इस नियमावली को संशोधित कर दिया गया था। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं, सिपाही भर्ती के पहले शारीरिक परीक्षा होगी, उसके बाद लिखित परीक्षा ली जाएगी। उन्होंने यह भी कहा था कि पहले की सरकारों ने पुलिस की छोटी सी नौकरी के लिए भी लिखित परीक्षा अनिवार्य कर दी थी, लेकिन हमारी सरकार नियमों को बदलेगी। नौकरी के लिए विभाग पहले शारीरिक क्षमता और दक्षता को देखेगी, उसके बाद ही युवाओं को पुलिस को नौकरी दी जाएगी। आप यहाँ देख सकते हैं, गृह विभाग में बीस हज़ार पद खाली होने की सूचना है, जिसमें तेरह हज़ार पदों पर भर्ती होगी। यहाँ पे देख सकते हैं, वर्तमान में गृह विभाग में बीस हज़ार सिपाही के पद खाली हैं। ऐसे में तेरह हज़ार पदों पर भर्ती होने से पुलिस विभाग को काफ़ी राहत मिलेगी। सिपाही भर्ती के लिए ली जाने वाली परीक्षा को लेकर अभ्यर्थी की पात्रता भी तय कर दी गई है। इस नियमावली से सिपाही की नियुक्ति के लिए अभ्यर्थियों को मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से दसवीं और इंटरमीडिएट होना अनिवार्य हो गया।
जी हाँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं, यदि आपको इस भर्ती में जाना है तो Jharkhand से दसवीं और इंटरमीडिएट अनिवार्य कर दिया गया है। साथ ही आवेदकों को स्थानीय रीति रिवाज भी जानना अनिवार्य कर दिया गया है। तो आइए अब इसके बारे में विस्तृत जानकारी लेते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, Jharkhand में पुलिस विभाग में भर्ती काफ़ी सालों से लंबित है। तो इसके लिए तेरह हज़ार चार सौ तिहत्तर पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। छठ पूजा बाद इस भर्ती को शुरू किया जाएगा, जिसमें सबसे पहले आपका दौड़ होगा। यह दौड़ एक घंटा में दस किलोमीटर दौड़ना होगा पुरुषों के लिए और महिलाओं के लिए पाँच किलोमीटर यही दौड़ है। इसमें हाइट जो है वो आपको 160 सेंटीमीटर कर दिया गया है। साथ ही साथ उम्र सीमा की बात करें तो उम्र सीमा छूट मिलेगा या नहीं, इसके बारे में अभी कोई भी चर्चा नहीं हुई है। आगे जो भी जैसा खबर आएगा उसके बारे में आपको जानकारी दिया जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। साथ ही साथ अपने साथियों के साथ शेयर जरूर करें। फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर अवश्य करें। थैंक यू, धन्यवाद।